दोस्तों हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वावत है दोस्तों आज हम व्योडियो बनाने जा रहे हैं जो हमारा ये RJ45 कनेक्टर होता है इसमें कलर कोडिंग के इसाब से यानि कैसे इसको कनेक्टर को जो हमारी cat6 wire होता है इसको लगाएं इसका प्रोपर जो है कलर कोड वह हम को शेयर करके बोल दें कि वो भी वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करें दोस्तों सबसे पहले इसके टूल की क्या हो सिकता होगी सबसे पहले यह दि हमें RJ45 कनेक्टर या कोईब कनेक्टर को यह दी cat6 wire में लगाना है तो सबसे पहले हमारे पास एक तो इसका होना जरूरी है यानि की केबल टेस्टर है इसका होना जरूरी है जो लाइन टेस्टर और एक है क्रेंपिंग टूल इसका नाम है क्रेंपिंग टूल का होना जरूरी है उसके बाद हमारे पास जो टूल है प्लायर है कटर है और हमारे पास जो ब्लेड ले रखा हमने इसकी जगा पर नाइ ये camera इस camera में जो CCTV प्लस कम्पोंठी काम्पनी ने सकते हैं उनमें आजक लिए connector है just used हो रहे है इन connector को लगाने के लिए हमें ऐनिकी connector बनाना है वो कैसे बनाना किoby होनी चाहिए जिसकी help लेकि कॉई भी बंदा उसको पर दूबढ एज और वीडियो में देने वाले चलो वीडियो की स्टार्ट करते हैं दोस्तों ये कलर कोडिंग के लिए सबसे पहले इसको छील लेते हैं हैं दोस्तो हमने यह इसको छील लिया है इसके बाद इनके तार। हैं जो सिंगल सिंगल कर लेंगी एक अव्याता अलगश लेते हैं दोस्तो इसको हमने पर इसाब से सैट कर लिया जैसे कि सबसे पहले हमने broun brounu के बाद white brown white brown इसके green के बाद white blue blue वाइट ग्रीन उसके बाद औरेंज और उसके बाद हमने वाइट औरेंज यह इसी परकार से हमने इसको सैट कर लिए अब आगे से जो हमारा क्रेंपिंग टूल है क्रेंपिंग टूल की हेल्प लेके हम इसको आगे से बराबर कर लेंगे जो इसमें कटर होता है उसकी साहता से और उपर की तरफ करके इसको इसमें प्राइबर करके इसमें ब्राइबर इसी तरीके से लगा देने है यानि contribute राइटվइड हमारा जो ये ब्राउन होना चाहिए दोस्तो ब्राउन राइट साइड से सुरू करना है जो कलर कोडिंग है यह हम इस्क्रीन पर आपको दिया हुआ इसी कलर कोडिंग के हिसाब से आपको कलर कोडिंग करनी है दोस्तों दोस्तों हमने कलर कोडिंग के हिसाब से कनेक्टर को इसको देरे से कनेक्टर को इसके अंदर डाल देते हैं कनेक्टर डालने के बाद दोस्तों इधर हम चेक करेंगे कि हमारा जो हमने जो वायर डाला है या वायर यहां टच हुआ है नहीं हुआ यहां पर उसको लगाने के बाद हम देखते हैं दोस्तों दोस्तों कनेक्टर को अच्छे से फसाद है इसमें अब आप देख सकते हैं along से केनेक्ट लाग गया है अच्छे से अब कनेक्टर को हम थेयर parlks की सा कि एब दूल कर बार की tyre इसके वाला इस्साह भाला है वह इसमें हम लगा वहत TIME है ऑर इसको क्रेंप कर देंगे दोस्तों इसमें हम आराम से लगा सकते हैं क्रेंपिंग टूल को इसके अंदर लगाया उसके बाद दोस्तों इसको हमने अच्छे से प्रेस करना है प्रेस करने के बाद क्रेंपिंग टूल की चाहिता से यह हम प्रेस कर देते हैं इसको यह लो दोस्तो हमारा कनेक्टर है जो है वो लगके तियार होगा कनेक्टर हम सही इसको चेक करने के लिए दोस्तो हम इसको चेक करते हैं भी दूसरा कनेक्टर भी इसी परकार लगा लेंगे और इसको चेक करेंगे दोस्तो दोस्तों हमने दूसरा connector भी लगा लिया है अब दोनों connector को दोस्तों इसमें जो slot बने वे हैं इन slot में लगाएंगे इसमें और इसमें दोस्तों connector लगाएंगे उसके बाद इसको own करेंगे ओन करने के बाद इसमें जो की एक से लेके आठ तक दिया हुआ है यह सभी इसमें जो लाइट लगी हुई है चोटी छोटी LED वो जलेंगी LED तो यह सही है यह ज़िदी बीच में एक भी LED मिसकरती है तो यह प्रोपर कनेक्ट नहीं हुआ है चलिए इसको देखते हैं इसमें दो अब देख सकते हैं इसमें सभी लेटी जल रही हैं थैंक यू सो मुच प्रेंट वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताना आगे आपके लिए ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे हम कमेंट करके जरूर बताना लाइक शेयर कमेंट करते हैं दोस्तों सब्सक्राइब भी जरूर बेल आइकन भी दबा देता कि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें थैंक यू सो मुच फ्रेंड